Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करेंगे PT365 जो कि हमारी इन्वायरमेंट की है। तो काफ़ी लेसन हमारी आ चुकी है। अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे कि किस एनिमल के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि इससे पहले वाले चैप्टर्स में काफ़ी, इससे पहले वाले लेसन में हमने काफ़ी अच्छे अच्छे एनिमल्स के बारे में देखा, टाइगर के बारे में, लायन के बारे में, चीता के बारे में। तो I hope कि आपको लेपर्ड के बारे में, तो I hope कि वो लेसन आप लोगों को पसंद आया होगा। अब बाकी कुछ जानवरों के बारे में आज फिर हम लोग देख लेते हैं। तो चलिए इनकी डिस्कवरी करते हैं कि किस तरीके के ये जानवर हैं, कहाँ रहते हैं, क्या नहीं करते हैं, सारी चीज़ें देखते हैं। तो Vulture एक्शन प्लान यहाँ पे लाया गया है पाँच साल के लिए, तो अगेन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ministry of environment, forest and environment change, climate change के द्वारा लॉन्च किया गया है। सबसे पहले तो आपसे यही पूछ लिया जाएगा कि ये प्लान किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ये है हमारा ministry of environment, forest and climate change. ठीक है, अब इस प्लान में है क्या, सबसे पहले ये देखिए प्लान में क्या है कि सबसे पहले जितनी भी इमर्जिंग थ्रेट है, यानी कि Vulture कंजर्वेशन के लिए, आप देख रहे हो कि Vulture की जो प्रजाति है इसे गिद्ध कहते हैं। ये जो है आप देखो कि इसकी जनसंख्या कम होते जा रही है, पॉपुलेशन कम होते जा रही है। तो सबसे पहले ये देखना है कि इमर्जिंग थ्रेट क्या है, किस किस कारण से इसकी जनसंख्या कम हो रही है, उसके लिए एक डेटाबेस तैयार करना है। डेटाबेस कहने का मतलब है कि पूरी डिटेल्स डेटा होना चाहिए। साथ ही साथ फोर रेस्क्यू सेंटर इस्टेब्लिश करनी है। तो कहाँ कहाँ है, एक तो है पिंजौर में, दूसरा है भोपाल में, थर्ड है गुवाहाटी में और फोर्थ है हैदराबाद में। तो ये चार यहाँ पे रेस्क्यू सेंटर है जहाँ पे कोई भी Vulture अगर देखने को मिलेगा तो उसको रेस्क्यू करके यहाँ रखा जाएगा और at least one vulture safe zone बनाया जाएगा हर एक स्टेट में। तो अट्ठा अट्ठाईस राज्य है, तो अट्ठाईस राज्य में अट्ठाईस यहाँ पे हम लोग का Vulture सेफ जोन बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट यहाँ पे करना है कि जो veterinary non steroid anti inflammatory drugs होते हैं ना, जिससे कि आप देखो कि Vultures के बहुत ज़्यादा डेथ होते हैं, उसको यहाँ पे रेगुलेट करना है। तो कुछ ऐसे भी दवा होते हैं जिससे कि Vultures आसानी से अगर उसको खाते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है, तो उसको रेगुलेट करना है। और एक सिस्टम होगा जिसमें कि ये सारे ड्रग्स को ऑटोमेटिकली रिमूव किया जाएगा वेटनरी यूज़ के लिए। जैसे आप देखते हो कि कोई भी जानवर वगैरह की जो हॉस्पिटल होती है, वेटनरी हॉस्पिटल, तो उसमें इसको बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ किया जाता है। तो एक्चुअली इसको ऑटोमेटिकली हटाने के लिए यहाँ पे, तो ये तीन बातें हो गई। नहीं, हाँ, चौथा यहाँ पे क्या करना है कि इसकी ब्रीडिंग प्रोग्राम को कंजर्व करना है, यानी कि कंजर्वेशन ब्रीडिंग प्रोग्राम है जो कि रेड हेडेड Vulture है और इजिप्टियन Vulture है। Vulture भी चार पांच तरीके के होते हैं, तो वाइट हेडेड होते हैं जिनकी जो हेड में आपको वाइट कलर का स्पॉट देखने को मिलेगा, रेड हेडेड होते हैं जिसमें कि लाल कलर के इनके हेड होते हैं, इजिप्टियन Vulture होते हैं। तो इनकी ब्रीडिंग को कंजर्व किया जाएगा, it means कि इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। नेशन वाइड Vulture यहाँ पर सर्वे किया जाएगा चार साल में एक बार, जैसे टाइगर का सर्वे होता है ना, उसी तरीके से Vulture का सर्वे किया जाएगा हर चार साल में एक बार। और एडिशनल Vulture कंजर्वेशन लाया जाएगा, ब्रीडिंग सेंटर लाने की बात की गई है।
जो कि यूपी, त्रिपुरा, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु में ये आपका एडिशनल Vulture कंजर्वेशन और ब्रीडिंग सेंटर बनेगा। तो इतने स्टेट की नाम तो याद रखना नहीं है क्योंकि अभी ये प्लान लाया गया है, तो मेनली इसके प्लान पे फोकस करना है कि क्या-क्या बातें रखी गई है। तो ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इस फ्लो चार्ट को आपको याद रखना है। अब देखिए क्या बातें की जा रही है कि Vulture का जो थ्रेट है इसमें क्या है कि कोलिजन भी देखने को मिल रहा है, इलेक्ट्रोक्यूशंस भी है, कई ऐसे तार भी वगैरह होते हैं ना, जैसे आप देखते हो कि ये सब गिद्ध उड़ते हैं तो कई बार ऐसे तार में भी बैठ जाते हैं जिससे कि उनको इलेक्ट्रिक करंट लग जाता है, जिनसे कि उनकी जान चली जाती है। तो ये सारी चीज़ भी देखने को मिला है। 1990 से 2007 के बीच में बताया जा रहा है कि थ्री क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज, जिसका नाम है oriental white backed long billed और स्प्लेंडर बाइल्ड Vulture है, जो कि ये तीन तरीके के Vulture थे, क्रिटिकली इंडेंजर्ड थे। It means कि इनकी जो प्रजाति थी वो 250 नंबर से भी कम थी, अब ये डिक्लाइन हो चुका है 99%। इट मीन्स कि आप समझिए कि ऑलमोस्ट ये ख़त्म ही हो चुके हैं। तो तीन प्रजाति तो इसके ऑलरेडी ख़त्म हो चुके हैं, अब बाकी जो बचे हैं उनको यहाँ पे कंजर्व करने की बात की जा रही है। तो टोटल आप लोग देख सकते हो कि कौन कौन सी स्पीसीज़ इंडिया में है और उनकी क्या यहाँ पे आई यू सी एन की स्टेटस है। तो ओरिएंटल लॉन्ग बाइल्ड और स्प्लेंडर हमने देखा ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। रेड हेडेड Vulture भी ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड में आता है। एक आता है इजिप्टियन Vulture, तो ये इंडेंजर्ड है, तो इसलिए इन दोनों को प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है। बाकी यहाँ पे आपका हिमालय Vulture हो गया, बियर्डेड Vulture है, सेनेरस Vulture है, यूरेशियन Vulture है, तो ये भी सब आपका नियर थ्रेटेंड है, यानी कि इनकी प्रजाति अब कम होने वाली है। बट इस पर इतना ध्यान नहीं दिया जाता। जब उस कोई भी वाइल्ड लाइफ आप देखोगे कि इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ जाता है तो एक अलार्म बज जाता है कि हाँ इसे प्रोटेक्ट कीजिए, अदरवाइज़ आगे आने वाले दिनों में हमें ये नहीं देखने को मिलेगा। तो याद रखना है कि किसको किसको प्रोटेक्ट किया जा रहा है। तो ये तीन तो ख़त्म ही हो गए बेचारे, अब यहाँ पर रेड हेडेड Vulture और इजिप्टियन Vulture बचा है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले चलिए कुछ क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं जो कि प्रीवियस ईयर में, और इस तरीके के जानवरों से किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है इसको भी देख लेते हैं। तो ये कुछ प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन है जो कि लास्ट लेसन में मैं डिस्कस की थी। आइए इसका आंसर बता देती हूँ। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का है। इसके तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एम्पावर किया गया है कि जो पब्लिक पार्टिसिपेशन है इसकी ज़रूरत है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन को प्रोसेस करने में और प्रोसीजर और मैनर करने में। सेकेंड है कि यहाँ पे ले डाउन किया जाएगा स्टैंडर्ड्स जिससे कि इमिशन और जो इन्वायरमेंटल पॉल्यूटेंट बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहे हैं वेरियस सोर्सेज से। तो इस कानून के तहत अगर आप देखोगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन की प्रोसेस में पब्लिक पार्टिसिपेशन की ज़रूरत है। पब्लिक पार्टिसिपेशन की ज़रूरत नहीं होती है, ये गलत है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है and second one is correct है कि बहुत सारे सोर्सेज से देखा जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा इमिशन हो रहे हैं इन्वायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स है, तो उसको यहाँ पे स्टैंडर्ड उसकी सेट की जाएगी। सो सेकेंड ऑप्शन करेक्ट है, फर्स्ट यहाँ पे इनकरेक्ट है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे था कि एनजीटी कैसे डिफरेंट है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि एनजीटी को इस्टेब्लिश किया गया है एक्ट के द्वारा और सीबीसीबी सीपीसीबी को यहाँ पे क्रिएट किया गया एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के द्वारा। सो ये भी स्टेटमेंट गलत है, दोनों यहाँ पे कानून के द्वारा ही लाया गया है। सेकंड है कि एनजीटी जो है इन्वायरमेंटल जस्टिस प्रोवाइड करते हैं और जो लिटिगेशन का बर्डन है हायर कोर्ट में उसको कम करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल।
सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की बात करें तो ये हमारे जितने भी स्ट्रीम्स वेल्स है उसको क्लीन करते हैं और इनका एम है कि क्वालिटी ऑफ एयर को इम्प्रूव करना, ये सही है। तो फर्स्ट गलत है, सेकंड सही है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। अब दो क्वेश्चन आप लोग के लिए है। सबसे पहले बताना है यहाँ पे तीन स्टेटमेंट है कि animal welfare board of India ये स्टैब्लिश किया गया है इन्वायरमेंटल एक्ट के तहत। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। National Ganga river basin authority ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा चेयर किया जाता है। आप देख लीजिए कितनी सिंपल स्टेटमेंट पूछा जा रहा है। अगर आप लोग यही PT365 और मंथली मैगजीन को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ते हो तो इतनी बेसिक क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग दे ही सकते हो। तो चलिए जल्दी से इसकी आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ एक और क्वेश्चन है कि क्या होगा अगर फाइटोप्लैंकटन ओशन की जो है कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड हो जाएगी किसी रीज़न के कारण, तो क्या होगा? क्या ओशन में कार्बन सिंक जैसा ये एडवर्सली इम्पैक्ट होगा, ocean as a carbon sink होगा जो कि एडवर्सली अफेक्ट करेगा। फूड चेन जो है ओशन में वो भी एडवर्सली अफेक्ट हो जाएंगे। डेंसिटी जो ओशन वाटर का है वो भी ड्रास्टिकली डिक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे बताना कि क्या होगा ऐसा अगर फाइटोप्लैंकटन जो है पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन अगेन आप लोग के लिए है, आंसर बताइए, फिर कल हम लोग डिस्कस कर लेंगे इसकी आंसर भी। तो यहाँ पे देखते हैं Great Indian Bustard. तो जैसे कि आपको पता है कि इस बार पूछा गया था इससे क्वेश्चन 2020 में, तो इसकी प्रैक्टिस मैं नेक्स्ट लेसन में ज़रूर करा दूंगी। तो यहाँ पे देखिए इनके बारे में क्या बोला जा रहा है, तो शानदार तरीके से यहाँ पे बताया जा रहा है कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, रेड रेड यहाँ पे रखा गया है, तो आप समझ सकते हो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। Actually union minister of power के द्वारा और राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा ये रिपोर्ट किया गया कि wild life institute of India को रिजेक्ट किया गया इनकी प्रपोजल कि सारे जो पावर ट्रांसमिशन लाइन है वो यहाँ पे इनके हैबिटाट से ही अंडरग्राउंड होकर पास हो रहा है। तो ये जो यहाँ पे आपका जो बातें की गई थी wild wild life institute of India का, तो इसको राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा रिजेक्ट किया गया कि नहीं ऐसा नहीं है। अब देखिए बातें कहाँ से निकल कर आ रही है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा सजेस्ट किया गया था 2019 में कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे Great Indian Bustard को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कुछ रिकमेंडेशन दिया गया था। सबसे पहले है कि सारे जो पावर ट्रांसमिशन लाइन है जो कि इनके रहने वाले जगह से पास हो रही है ना, उसको यहाँ पे मिटिगेट करना है, इसको देखना है। साथ ही प्रीडेटर प्रूफ इंक्लोजर रखना है, जिसको कि हम लोग ब्रीडिंग साइट कहते हैं, कि जहाँ पे इनकी जो मीटिंग वगैरह हो जिससे कि इनकी प्रजाति जो है वो बढ़ सके। साथ ही आप देखो कि राजस्थान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है जो कि यहाँ पे इंगेज होंगे लोकल कम्युनिटीज़ के साथ, और वो यहाँ पे बता पाएंगे और वो यहाँ पे काम करेंगे कि बस्टर्ड फ्रेंडली जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस है उसको वो प्रमोट करेंगे, और जिससे कि वो जो प्रेफर्ड करते हैं वो क्रॉप को उगाया जाए। साथ ही जो न्यू विंड टरबाइन और जो सोलर फार्म्स है उसको डिसअलॉय किया जाएगा। तो ये सारी काम की जा रही है, लेकिन उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप यहाँ पे समझिए कि ये है कौन सी प्रजाति। तो सबसे पहले ये जो है Great Indian Bustard, बहुत ही बड़ी ये हमारे यहाँ की बर्ड है। साथ ही ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ख़त्म होने वाली है, हाईली प्रोटेक्ट किया जाता है, इसलिए शेड्यूल वन में रखा गया है और अपेंडिक्स वन में है साइट्स के। ये इंडेमिक है। इंडेमिक कहने का मतलब है कि ये हमारे ही सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं, ये कहीं और नहीं पाए जाते हैं। सेंट्रल इंडिया में देखने को मिलेगा, वेस्टर्न इंडिया में है, और इसी के साथ साथ जो हमारा सटा हुआ पड़ोसी है पाकिस्तान, वहाँ पे थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। तो इस रीजन में ही ये सिर्फ इंडेमिक है, यहाँ के अलावा और कहीं नहीं पाया जाता है। इंपॉर्टेंट साइट्स क्या क्या है, तो सबसे पहले राजस्थान का जो डेजर्ट नेशनल पार्क सेंचुरी है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Great Indian Bustard. तो यही पूछी गई थी कि इस डेजर्ट, इस नेशनल पार्क में ये पाया जाता है कि नहीं। तो देखिए एक स्टेटमेंट यहीं से बन गया। नलिया है गुजरात में, यहाँ पे देखने को मिलेगा। वरोरा है महाराष्ट्र में और बेलरी है ये कर्नाटक। तो ये चार रीजन है जहाँ पे आपको इनको देखने को मिलेगा। हैबिटाट जो है वो आपका एरिड और सेमी एरिड ग्रासलैंड में है, यानी कि रूखा सूखा जगह में और ग्रासलैंड वाले जगह पे पाया जाता है। ओपन यहाँ पे आपका थॉर्न स्क्रब होते हैं, लंबे लंबे घास घासें होते हैं और इरिगेटेड एरिया को ये अवॉइड करते हैं, यानी कि जो सिंचाई वाला जगह आपको देखने को मिलता है फर्टाइल लैंड में, वहाँ पे ये नहीं रहते, ये रूखा सूखा जगह में रहना पसंद करते हैं, ठीक है। ये वन ऑफ द स्पेसीज है रिकवरी प्रोग्राम में, जो कि integrated development of wild life habitat के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब एक और बात कर लेते हैं इससे रिलेटेड न्यूज़, जो कि है पोखरांस फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर। तो ये क्या है एक्चुअली, ये ministry of environment forest and climate change के द्वारा एक इनिशिएटिव लाया गया है। किसके साथ? तो वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के साथ मिलकर, जिससे कि जो Great Indian Bustard है उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा, वो भी पावर लाइन से। तो आप देखते हो ना कि इस तरीके से तार वगैरह जो है पावर लाइन है, तो उससे ये टकरा के कई बार कहा जाता है कि ये मर जाती है और इनके रहने वाले जगह में बहुत सारे बिजली की तारें गई हैं, तो उससे भी इनकी जान चली जा रही है। तो इस तरीके का कंप्लेन निकल कर आया है, इसलिए यहाँ पर इस तरीके का इनिशिएटिव भी लाया जा रहा है कि जिससे कि पावर लाइन से एक्चुअली इनको प्रॉब्लम ना हो। फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर्स है, जो कि एक फ्लैप इंस्टॉल किया गया है पावर लाइन में, कि पावर लाइन है जिससे कि अगर यहाँ पे चिड़िया उड़ के आती है ना तो उनको पता चल जाएगा कि अच्छा यहाँ पे बिजली की तार है, तो वो अपने आप को डाइवर्ट कर लेगी। तो इस तरीके का सिस्टम लगाया जा रहा है। आज के डेट में टेक्नोलॉजी तो बहुत एडवांस हो गया, तो इसलिए इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये रही हमारे Great Indian Bustard. तो आइए एक बार इनकी दर्शन कर लीजिए। ये देखिए, ये Great Indian Bustard है, ठीक है। अब इनका बताया जा रहा है कि पॉपुलेशन इनका किस तरीके से डाउन हुआ है। फिफ्टी ईयर्स में बताया जा रहा है कि नाइन्टी परसेंट तक पॉपुलेशन इनका ख़त्म हो गया। ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटीन था ये कब, तो ये नाइनटीन सिक्सटी नाइन की बात है। अब इसके बाद आज के डेट में ट्वेंटी ट्वेंटी में आप देख सकते हो कि लेस देन वन फिफ्टी है, तो बहुत कम है इनकी प्रजाति। तो किस तरीके से कम हुई है, आ, तो इसलिए एक चिंता की बात है। तो आप लोग देख लिए, दर्शन ले लिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इंडिया की फर्स्ट डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी के बारे में बात करते हैं। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रजाति है, तो इनका भी दर्शन कराऊंगी मैं, ठीक है। तो दर्शन करते रहना चाहिए। एक्चुअली इतने महान पुरुष है ये लोग कि महान पुरुष क्या, महान प्रजाति बोल सकती हूँ जिनके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो इसलिए ये आपको लोग को पता होना चाहिए कि एक्चुअली ये दिखते कैसे हैं एटलीस्ट। तो बिहार गवर्नमेंट जो है आ, इंडिया के फर्स्ट ऑब्जर्वेटरी को सेटअप किए हैं, वो भी Gangetic Dolphin के लिए। तो कहाँ पे किया गया है? बिहार में भागलपुर डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे इसको सेटअप किया गया है। यह ऑब्जर्वेटरी जो है ये विक्रमशिला Gangetic Dolphin सेंचुरी में ही आपका बनाया गया है, तो ये भी याद रखना है। अब इनकी स्टेटस आप देख सकते हो इंडेंजर्ड है, यानी कि थोड़ी ठीक है। अब ये अलार्मिंग सिचुएशन आ चुकी है कि इनको कंजर्व करना है। तो और ऑब्जर्वेटरी का यहाँ पे एम है कि इको टूरिज्म को बनाना, बढ़ाना, क्योंकि आप देखो कि ये जो हमारे यहाँ के Gangetic Dolphin है ये काफ़ी यूनिक चीज़ है।
तो यहाँ पे गंगा रिवर में बहुत मिलती है और भागलपुर वाले रीजन में इनका जो है कुछ अलग सा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए लोग यहाँ आएंगे इनको देखने के लिए, तो काफ़ी अच्छा खासा होता है। टूरिस्ट से आप लोगों को ये पता है कि बहुत ज़्यादा पैसे जो है वो किसी भी राज्य को, किसी भी हमारे देश को बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा ही होता है। तो इसलिए इको टूरिस्ट में बढ़ाने के लिए इस तरीके का काम किया जा रहा है। और इसमें आप देखो कि कोई भी एडवर्स इम्पैक्ट नहीं होगा रिवर के इकोलॉजी में। और इसको जो कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है वो गंगा के ऊपर एक घाट ब्रिज है सतलगंज ओंगमानी, तो यहाँ पे जो है आपका बनाया जाएगा। अब Gangetic Dolphin के बारे में हम लोग कुछ देख लेते हैं। एक्चुअली ये डीप वाटर है, ये प्रीफर करते हैं कि एकदम पानी के अंदर रहना, in and around the confluence of river. It means कि दो तीन रिवर जहाँ पे मिलते हैं ना, वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये डॉल्फिन वहीं पे रहना पसंद करते हैं। फ्रेश वाटर में ये रहते हैं सिर्फ और सिर्फ, ये याद रखिएगा Gangetic Dolphin के बारे में बात कर रहे हैं, ये सिर्फ फ्रेश वाटर में रहते हैं। और ये एकदम ज़रूरी है ना कि ब्लाइंड होते हैं, एक्चुअली इनको दिखता नहीं है और ये ब्लाइंड होते हैं, लेकिन ये आप लोग देखो कि इनको पूरा पता चलता है इको के थ्रू कि कहाँ क्या है नहीं है। ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है हमारे इंडिया का, तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये आप देखो कि गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना वाले रीजन में पाए जाते हैं, कर्णफूली संगू रिवर, अ, सिस्टम ये पाए जाते हैं जो कि नेपाल, इंडिया और बांग्लादेश में, तो ये तीन कंट्री हो गई। साथ ही साथ इनको सूसू भी कहा जाता है, क्योंकि जो भी साउंड ये वापस आते हैं ना ब्रीथ करने के लिए, जब ये पानी से बाहर आते हैं तो सू सू जैसा ये जो है ना साउंड क्रिएट करते हैं, इसलिए इनको सूसू भी कहा जाता है प्यार से। इन इंडिया आप देखो कि सेवन स्टेट में ये कवर है, कहाँ कहाँ मिलते हैं, आसाम, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल में। मेजर थ्रेट क्या है डॉल्फिन का, तो मेजर थ्रेट यही है कि ये पानी में रहते हैं और ओवर फिशिंग होता है, तो बहुत बार ये भी नेट पे पकड़ा जाते हैं, जिनके कारण प्रॉब्लम देखने को मिलता है। प्लास्टिक पॉल्यूशन है भैया, जिसके कारण ये रह नहीं पा रहे हैं, पानी में जी नहीं पा रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा क्रिएट किया जा रहा है, आप देखो कि कई सारे पुल खड़े किए जा रहे हैं पानी के ऊपर, तो ये इनको प्रॉब्लम हो रही है। Gangetic Dolphin आप देखो कि one of, uh, among the twenty one species है जिसको सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में रखा गया है। और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कौन सी है, तो development of wild life habitat. तो वाइल्ड लाइफ हैबिटाट में रखा गया है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, it means कि सेंट्रल गवर्नमेंट भी पैसा लगाएगी, स्टेट गवर्नमेंट भी पैसा लगाएगी। उसके बाद कंजर्वेशन एक्शन प्लान भी लाया गया है Gangetic, अ, डॉल्फिन के लिए। तो ये दस साल का प्लान था जिसमें कि ये देखा गया था कि Gangetic Dolphin के लिए कोई कोई जो जो थ्रेट है ना कि इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है, उन सारे थ्रेट को यहाँ पे दूर करना है। साथ ही जो रिवर ट्रैफिक है इसकी इम्पैक्ट, इरिगेशन कैनल है, डिप्लीशन जो हो रहा है इनके प्रे का, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे ख़त्म करना है। तो ये काम किया जा रहा था, दस साल का यहाँ पे एक्शन प्लान था। ये वैसे ही एक्शन प्लान है जैसे अभी आप लोग Vulture के लिए पाँच साल का लाए हैं, ठीक है। तो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर के द्वारा अनाउंस किया गया है प्रोजेक्ट डॉल्फिन, जो कि यहाँ पे काम किया जाएगा कि कैसे डॉल्फिन की पॉपुलेशन को इंक्रीज़ करना है। ओके, तो आप देखिए कि ये तो हुई Gangetic Dolphin. इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि और इंडिया में क्या-क्या पाए जाते हैं। तो इंडस रिवर हमारे यहाँ है, तो इंडस रिवर डॉल्फिन भी है, इरावदी डॉल्फिन भी है जो कि आपको म्यांमार में देखने को मिलेगा, बट हमारे यहाँ भी एक जगह पाया जाता है, देखेंगे इंडियन ओशन हम्पबैक डॉल्फिन है। तो ये चार तरीके के टोटल डॉल्फिन है जो कि इंडिया में पाए जाते हैं। उसमें से सबसे ज़्यादा फेमस कौन है, तो Gangetic Dolphin. तो इंडस रिवर डॉल्फिन के बारे में बात करें तो यहाँ पे एक चीज़ कॉमन है ना कि सारे गैंगेटिक सारे डॉल्फिन की जो यहाँ पे आई यू सी एन की स्टेटस है वो इंडेंजर्ड है, तो आपको अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया यहाँ पे, ठीक है।
तो आप देखो कि ये सिर्फ कहाँ पाए जाते हैं, इंडस रिवर डॉल्फिन, तो ये सिर्फ लोअर पार्ट में है। जो इंडस रिवर है ना पाकिस्तान में, और रिवर जो इनकी बेस है यानी कि इनकी जो ट्रिब्यूटरीज है इसके लोअर पार्ट में ही पाए जाते हैं। साथ ही साथ आप देखो कि ये आपको पंजाब में देखने को मिलेगा इंडस रिवर डॉल्फिन, और मडी वाटर में ये रहते हैं, और ये स्टेट एक्वेटिक एनिमल है पंजाब का, तो पंजाब में मिलते हैं, तो ये स्टेट एक्वेटिक एनिमल हो गया। थर्ड टाइप देखते हैं इरावदी डॉल्फिन, जिसको कि आप देखो कि इरावदी डॉल्फिन इरावदी रिवर में तो है ही, उसके साथ साथ गंगा में चिल्का लेक में पाए जाते हैं। साउथ ईस्ट एशिया के मेकोंग रिवर में ये आपका मिलता है, ठीक है। ये आप देखो कि एस्चुरी में रहते हैं या फिर ब्रैकिश वाटर में, जो कि कोस्ट के बगल में जितना पानी है उसमें रहते हैं, या फिर एस्चुरी में रहते हैं। साथ ही साथ आप देखो एस्चुरी वो एरिया होता है ना, वो रीजन होता है जहाँ पे कोई रिवर बड़े सी से आकर मिलती है। जैसे आप देखते हो कि ईस्टर्न में जहाँ चिल्का लेक है वहाँ पे बहुत सारी रिवर है, जैसे महानदी है वो आकर जो है बे ऑफ बंगाल में मिलती है, तो जहाँ पे मिलती है ना वो रीजन को एस्चुरी कहते हैं। तो वहाँ पे आपको इरावदी डॉल्फिन देखने को मिलेगा। इंडियन ओशन हम्पबैक डॉल्फिन देखें तो ये इंडियन ओशन में पाए जाते हैं, और ये प्रेफर करते हैं कि थोड़ा सा शैलो और नियर शोर वाटर में रहे, फ्रेश वाटर इनपुट में। और साथ ही साथ आप देखो ये कोस्टल वाटर से ज़्यादा दूर नहीं पाए जाते, जैसे कि साउथ में आप साउथ अफ्रीका में देखो या फिर आप ईस्ट अफ्रीका की कोस्ट देखो, through out the Middle East और वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया, ये इस सारे रीजन में ये पाए जाते हैं जो कि इंडियन ओशन वाला रीजन है, ठीक है। तो I think ये आपका क्लियर हो गया चारों टाइप के यहाँ पे डॉल्फिन के बारे में। Next moving on fishing cat. अच्छा, डॉल्फिन का यहाँ पे दर्शन ले लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग घूमते हैं कि कौन कौन सी डॉल्फिन कैसी दिखती है। तो आपको पता है कि डॉल्फिन सबकी बहुत सारे शोज़ भी होते हैं, हमारे इंडिया में तो नहीं है शायद, लेकिन बाहर कंट्रीज़ में जाओगे तो आपको डॉल्फिन की शोज़ भी देखने को मिलेगी, जिसमें कि बहुत अच्छे तरीके से वो लोग डांस करते हैं, सिंगिंग करते हैं एंड बहुत सारे वो लोग जो है ना कर्तव्य दिखाते हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे अमेजॉन रिवर डॉल्फिन भी है, जो अमेजॉन रिवर है वहाँ पे भी डॉल्फिन पाई जाती है। तो कुछ इस तरीके के होते हैं। एक्चुअली सारे डॉल्फिन का ना आपको हेड स्ट्रक्चर थोड़ा चेंज देखने को मिलेगा, तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन जो कि ब्लाइंड होते हैं तो वो उनकी स्ट्रक्चर इस तरीके से है। इंडस रिवर डॉल्फिन जो है वो भी आप देख सकते हो कि थोड़ा इस तरीके से होते हैं। ये आपको यांगस्टे रिवर देखने को मिलेगा और ये डिक्लेयर्ड फंक्शनली एक्सटिंक्ट इन 2006, ये पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है, तो इसको छोड़िए। ये दोनों रिवर देख लिए जो कि हमारा गैंगेटिक रिवर और इंडस इंडस रिवर डॉल्फिन है। उसके अलावा ये इरावदी डॉल्फिन दीजिए, देखिए इनकी तो यहाँ पे जैसे इनका माउथ है उस तरीके से माउथ नहीं है, तो इनका एक अलग ही तरीके से। ये हमारा इस स्नूफिन डॉल्फिन हो गया ऑस्ट्रेलिया वाला, जो कि हमारे आ, आपको देखने को मिलेगा, ये ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में पाया जाता है। तो इस तरीके से इनकी हेड होती है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप देख सकते हो कि ये अलग अलग तरीके के जो है आ, ये ईरा ये डॉल्फिन सब होते हैं, ठीक है। तो I hope कि अब आपको अच्छा लग रहा होगा कि डॉल्फिन लोग से भी मिल लिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब आते हैं नेक्स्ट फिशिंग कैट। तो चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी उनके द्वारा डेजिग्नेट किया गया है कि फिशिंग कैट जो है वो चिल्का लेक के एम्बेसडर होंगे, ठीक है। एम्बेसडर कहने का मतलब है कि वहाँ के एकदम मुखिया है, इस तरीके से उनको बनाया गया है। और ये चिल्का लेक है कहाँ? तो उड़ीसा में है। इनकी स्टेटस क्या है? वल्नरेबल है। तो चलिए बहुत अच्छी बात है। फिशिंग कैट की बात करें तो ये स्विमर होते हैं और ये इवन जानते हैं कि कैसे डाइव भी करना है, फिश को कैसे कैच करना है, ठीक है। चलिए अच्छी है, नॉक्टरल है और fish also prey on frog cascatus, यानी कि आपको पता है कि ये सब जो है आ, इनका खाने पीने का प्रजाति होते हैं। वेटलैंड जो है वो फेवरेट हैबिटाट होते हैं जहाँ पे ये सारे फिशिंग कैट जो है वो रहते हैं। और मैंग्रोव फॉरेस्ट में ये पाए जाते हैं जो सुंदरबन वाला है एरिया है। चिल्का लेक के भी आसपास है तो वहाँ पे भी पाए जाते हैं। ब्रह्मपुत्र रिवर वैली में भी, गंगा रिवर वैली में भी और वेस्टर्न घाट। तो इतनी सारी जगह है जहाँ पे ये फिशिंग कैट पाए जाते हैं। तो इतनी बेसिक बातें। अच्छा हाँ, नॉक्ट्यूरल है कहने का मतलब है कि ये आउल जैसे रात में जगते हैं, दिन में सोते हैं, ठीक है, दिन में सोते हैं और रात में बहुत एक्टिव रहते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस अगर आप लोग समझ सकते हो तो यहाँ पे देखिए थोड़ी सी डिफरेंस है। साइट्स में अगर आप देखोगे तो अपेंडिक्स सेकंड में रखा गया है फिशिंग कैट को और इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट में देखोगे तो शेड्यूल वन में ही है। थ्रेट क्या क्या है फिशिंग कैट का? तो यही है कि इनका रहने का जगह ख़त्म हो रहा है क्योंकि डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हो रही है वेटलैंड में, इंटेंसिव एक्वाकल्चर हो रहा है, हंटिंग हो रहा है मीट और स्किन के लिए फिशेज़ की, तो इसलिए भी इनको बहुत ज़्यादा डेंजर है। 2012 में वेस्ट गवर्नमेंट वेस्ट बंगाल की जो गवर्नमेंट है उनके द्वारा ये ऑफिशियली डिक्लेयर किया गया था स्टेट एनिमल फिशिंग कैट को। तो ये वेस्ट बंगाल की फिशिंग कैट जो है स्टेट एनिमल है, तो इसको भी याद रखना है। अब बात करें चिल्का लेक के बारे में तो it is again very important. ये ब्रैकिश वाटर लेक है, शैलो लगून है और एस्चुरी भी देखने को मिलेगा जो कि उड़ीसा में है। और लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लगून है हमारे एशिया का और इंडिया का पुराना, सबसे पुराना आप रामसर साइट कह सकते हो। रामसर साइट कहने का मतलब है कि इसको वेटलैंड जैसा डेजिग्नेट किया गया है। ये लार्जेस्ट विंटरिंग ग्राउंड है, यानी कि माइग्रेटरी जो वाटरफॉल है वो यहाँ पे आते हैं कहीं से भी, anywhere from the Indian subcontinent. और यहाँ पे आपको नाला बाना आइलैंड देखने को मिलेगा, चिल्का लेक के ही अंदर ये आइलैंड है जिसको बर्ड सेंचुरी भी कहा गया है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत। साथ ही आप देखो कि इसको इंक्लूड किया गया है मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड में, थ्रेटेंड लिस्ट में 1993 में, वो भी रामसर कन्वेंशन के तहत, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है रीस्टोर किया गया है लेक इकोसिस्टम और वो भी चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा। तो इसको बाद में चल के 2002 में मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड के तहत से इसको हटा दिया गया है। तो ये भी ध्यान रखना है कि इसको इंक्लूड किया गया था लेकिन बाद में इसको हटा दिया गया क्योंकि काफ़ी अच्छा खासा रिस्टोरेशन का काम इसमें किया गया है। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। ये है लाइकेंस के बारे में। लाइकेंस के बारे में हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमारे कंट्री की फर्स्ट लाइकेन पार्क जो है वो मुंसियारी में जो उत्तराखंड में, वहाँ पे ये डेवलप किया गया है और वो भी उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा। तो सबसे पहले यही आपसे पूछा जा सकता है, तो याद रखना है उत्तराखंड में ये आपका लाइकेन पार्क बनाया गया है। अब लाइकेन होते क्या है और क्यों इस तरीके का पार्क बनाया जा रहा है, क्या इंपॉर्टेंस है इसका, ये देखते हैं। लाइकेन एक कंपोजिट ऑर्गेनिजम्स है जो कि आप देखो अलगी से या फिर साइनोबैक्टीरियम जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उससे ये इमर्ज होता है, ठीक है। या फिर आप देखो कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में ये जीते हैं।
जहाँ पे भी आप देखो कि अलगी नॉर्मली ग्रो होते हैं ना, तो वो आपका एक्वेटिक में ही देखने को मिलेगा। यानी कि जहाँ कहीं भी आपका पानी ज़मीन में थोड़ा दिन तक रह गया तो आपको देखने को मिलता है कि वहाँ पे ग्रीन कलर की अलगी जो है वो बन जाती है, वो वो वहाँ पे ग्रो हो जाती है। और एक्सट्रीमली मॉइस्ट इन्वायरमेंट में जहाँ पे आपका मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है ना, उस इन्वायरमेंट में आप देखोगे कि अलगी का फॉर्मेशन होता है। तो लाइकेन भी जो है वहीं पे पाया जाता है, ऑलमोस्ट कोई भी सरफेस में आपका पाया जाता है लाइकेन। तो आप इवन पत्थरों में भी देखते होंगे। एपीफाइट्स है, यानी कि वो कहीं पे भी दूसरे प्लांट के ऊपर जो आपका ग्रो होता है, यानी एक ऐसे पौधे भी आप देखते हो ना कि ऑलरेडी एक पौधा है उसके ऊपर लद के वो जो है ना, यानी कि उसके उसका सहारा लेकर वो ग्रो होते हैं। तो एपीफाइट भी देखने को मिलता है। मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड जो स्पीसीज है लाइकेन के वो पूरे वर्ल्ड में पाए जाते हैं। इंडिया में आप देखो तो 2714 स्पीसीज पाए जाते हैं। उत्तराखंड में तो आपको 600 स्पीसीज ऑफ लाइकेन देखने को मिलेगा। तो ये एक अलग अलग तरीके के आपको लाइकेन देखने को मिलेंगे। ये आपका ग्रीन कलर का होता है, ब्राउन कलर का होता है, येलो कलर का भी होता है, जो कि आप हर जगह देखोगे, पत्थरों में भी देखोगे। आपका जो बड़े बड़े पौधे होते हैं, जैसे कि पौधे नहीं, आपका ट्री होता है, उसमें भी आप लाइकेन देखोगे। कहीं पर भी ज़मीन में बहुत देर तक आप पानी रख दो तो अलगी होता है, तो वहाँ पर भी अगल बगल आप लाइकेन देख सकते हो। तो इस तरीके से लाइकेन जो है बहुत ज़्यादा पाया जाता है। साथ ही आप देखो कि लाइकेन जो है ना बहुत स्लोली स्लोली ग्रो होता है और ये सेंचुरी तक जी सकता है, ऐसा है इसका। तो कुछ मेजर यूजेस देखते हैं कि एक्चुअली ये लाइकेन के यूजेस क्या है। तो सेपरेशन ऑफ मिनरल्स है, यानी कि यहाँ पे आप देखो कि जब रॉक को आप इरोड करते हो, हटाते हो, तो यहाँ पे आपका मिनरल सेपरेट होता है। की इंग्रेडिएंट है, बहुत सारे क्विजिन में इसका इस्तेमाल होता है। साथ ही यहाँ पे हमारे यहाँ की जो परफ्यूम बनाने में इसको इस्तेमाल किया जाता है कन्नौज में। सनस्क्रीन क्रीम में यूज़ होता है, जो आप हेयर डाइज वगैरह यूज़ करते हो कलर करने के लिए, उसमें यूज़ होता है। कुछ मेडिसिन वगैरह में यूज़ होता है। बायो इंडिकेटर के जैसा अगर हम लोग देखें तो कुछ लाइकेंस जो है वो कुछ पॉल्यूटेंट को बहुत ज़्यादा टॉलरेट करते हैं, जैसे नाइट्रोजन हो गया, सल्फर कंपाउंड हो गया, तो ये सारे कुछ ऐसे पॉल्यूटेंट हैं जो कि लाइकेन इसको कंट्रोल भी करते हैं, यानी कि टॉलरेट कर देते हैं, कर लेते हैं। फिल्टर्स अगर आप देखो तो ये रेडियो एक्टिव जो सबस्टांस होते हैं ना उसको भी स्टोर करते हैं और उसको भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो रेडियो एक्टिव सबस्टांस जो है कुछ हार्मफुल सबस्टांस है, तो लाइकेन उसको भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जैसे कि सीसियम हो गया, स्ट्रॉन्शियम हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये कभी भी आपको नहीं देखने को मिलेगा कि लाइकेन में इसका कोई एडवर्स इम्पैक्ट हो रहा है। तो रेडियो एक्टिव यहाँ पे सबस्टांस को भी एब्जॉर्ब करते हैं। तो आप देख रहे हो कि इसका जो यहाँ पे यूजेस है ये एन नंबर ऑफ यूजेस है, और जो कि हमारे पॉल्यूशन जो भी है उसको भी कम करने में हेल्प करता है। तो बहुत तरीके से आपको हेल्प देखने को मिल रहा है, तो इसलिए इस, इसके लिए एक आपका पार्क बनाया गया, डेडिकेटेड पार्क है, तो याद रखिएगा। अब नेक्स्ट आते हैं इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया के बारे में देखते हैं कि एक्चुअली इसके बारे में हम लोग क्या बात कर रहे हैं। तो बहुत सारे स्टेट हैं जिसमें कि अपनी ये डिज़ायर दिखाए कि वो अपनी जो नोटिफिकेशन है इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया जो वेस्टर्न घाट का है, तो उसको ये देखकर वो अपनी डिज़ायर निकाल कर लेकर आए कि हाँ यहाँ पे होना चाहिए। अब देखिए कि इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया जो है वेस्टर्न घाट में बहुत पहले बहुत सी ऐसी कमेटी है जिनकी रिकमेंडेशन भी दी गई है कि वेस्टर्न घाट को इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया जो है प्रपोज कर देना चाहिए।
तो यहाँ पे देखिए वेस्टर्न घाट, जो कि आप हमारा ये प्यारा भारत देखते हो, और इस तरीके से हमारा सदर्न पोर्शन है। तो ये हमारा वेस्टर्न घाट है, जिसमें कितने स्टेट आते हैं? तो सबसे पहले गुजरात है, महाराष्ट्र है, फिर गोवा है, कर्नाटक है, फिर केरल है, ठीक है। और यहाँ पे तमिलनाडु का भी छोटा सा पोर्शन आता है। तो इसलिए इतने राज्य है जो कि आपको देखने को मिलेंगे वेस्टर्न घाट में। और टोटल डिस्टेंस ये कितना कवर करते हैं? तो फिफ्टीन हंड्रेड किलोमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो कि इको सेंसिटिव एरिया बनाने की बात की जा रही है, जिससे कि जो पॉल्यूटिंग एक्टिविटीज़ है वो कम हो पाएगा। ये वाले एरिया में जो पेड़ों की कटाई हो रही है वो थोड़ा कम हो पाएगा, तो इसलिए इसको इको सेंसिटिव जोन बनाना ज़रूरी है। ये आपको देखो कि कितना यहाँ पे ज़मीन है, तो fifty six thousand eight hundred twenty five square kilometre है। एरिया के हिसाब से आप देखो तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा है, ट्वेंटी थाउजेंड है, और महाराष्ट्र में, फिर केरल में है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ क्या क्या है, कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है कि इस वाले रीजन में आपका बंद हो जाएगा अगर इसको इको सेंसिटिव जोन कह दिया जाए तो। सबसे पहले माइनिंग, क्योंकि आप देखते हो कि माइनिंग वगैरह बहुत ज़्यादा तरीके से हो रहा है आज के डेट में, तो माइनिंग यहाँ पे बंद हो जाएगा। थर्मल पावर प्लांट जो है वो यहाँ पे स्टैब्लिश नहीं होंगे, तो ये भी एक बड़ी पॉइंट है। साथ ही रेड कैटेगरी होगा इंडस्ट्री का, यानी कि यहाँ पे हाईली पॉल्यूटिंग जो जितने भी इंडस्ट्री है उसको सेटअप करने की परमिशन नहीं दी जाएगी। बिल्डिंग, कंस्ट्रक्शन, टाउनशिप, ये सारी चीज़ों की कंस्ट्रक्शन जो है वो आपको देखने को मिलेगा कि थोड़ा सा इसके लिए डिस्टेंस बताया जाएगा कि कितने डिस्टेंस में आपको कैसा जो है यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है। एक आपको न्यूज़ याद आ रहा होगा लास्ट ईयर की कि केरल में एक अनऑथराइज तरीके से एक बिल्डिंग बनाया गया था, वो सिक्सटी फिफ्टी स्टोरी का था और कोस्ट के बगल में ही था, तो उसको हटा दिया गया, गिरा दिया गया उसको, क्योंकि वो गलत तरीके से बनाया गया था और वो यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा उस एरिया को गंदगी कर, कर रहे थे। एरिया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट भी यहाँ पे देखने को मिलेगा और वो उसमें भी प्रोहिबिशन लगाया गया है। देखा जाएगा कि किस तरीके से कौन सी एरिया जो डेवलपमेंट आपका प्रोजेक्ट है वो कैसी होनी चाहिए। तो ये सारे कुछ एक्टिविटीज़ है जो कि यहाँ पे रोका जा रहा है। अब ये जो छः राज्य हैं ये आप देखो कि वेस्टर्न घाट ये बनाते हैं और सेंटर से इन्होंने कहा है कि प्रोसेस लाने के लिए जिसमें कि इसको इको सेंसिटिव एरिया जो है वो नोटिफाई कर सके। 2018 में ही आप देखो सेंटर के द्वारा ऐसा कहा गया था कि नोटिफिकेशन ड्राफ्ट करना है इस सिक्स राज्यों के लिए। अब ये सिक्स राज्य जो है ये मॉडिफिकेशन चाहते हैं कुछ नोटिफिकेशन में कि कुछ उनके द्वारा भी जो है उनका भी कुछ मन है वो भी यहाँ पे इंक्लूड हो। अब यहाँ पे बेसिक आप देखिए कि वेस्टर्न घाट को इको सेंसिटिव जोन कहने के पीछे कौन कौन सी कमेटी थी। सबसे पहले तो के कस्तूरी रंजन कमेटी जो one of the most famous committee था, 2012 में ही इनके द्वारा कह दिया गया था कि ये जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया है 37% जो इसका एरिया है ना उसको इको सेंसिटिव एरिया कह देना चाहिए, क्योंकि ये ये हमारे इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही आप देखो यहाँ पे बहुत सारे स्पेशीज़ जो है वो वहाँ के इंडमिक है जो कि वहाँ पे पाए जाते हैं। तो इस तरीके का माइनिंग होगा, एक्टिविटीज़ होगी, थर्मल पावर प्लांट होंगे, इंडस्ट्रीज़ होंगे, तो इससे वो जो हमारी खूबसूरती है ना, ब्यूटी है वो हमारी नेचर की, वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसको यहाँ पे के कस्तूरी रंजन के द्वारा पहले ही कह दिया गया था। सेकेंड है कि माधव गाडगिल कमीशन। माधव गाडगिल कमीशन को 2010 में बनाया गया था। इनके द्वारा कहा गया था कि 64% ऑफ जो एरिया है वेस्टर्न घाट का उसको यहाँ पे डिक्लेयर कर देना चाहिए इको सेंसिटिव एरिया। तो अब ये 64% कह रहे हैं यानी कि दुगना कह रहे हैं। तो ये दोनों कमेटी का आपको रिकमेंडेशन याद है, याद रखना है जो कि वेस्टर्न घाट के बारे में कहे थे।
अब बेसिकली आप समझिए कि what is eco sensitive zone और ये एरिया होता क्या है। एक्चुअली ये एरिया होता है जो कि आप protected area, national park, wild life sanctuary, इसके आप देखो कि टेन किलोमीटर्स विद इन ही होता है। और हाँ, ये भी बात सही है कि इस एरिया में आप देखते हो कि वेस्टर्न घाट में बहुत सारे ऐसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नेशनल पार्क भी है, जिसमें कि आप देखो कि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितने भी wild life protection, wild life यहाँ पर रहते हैं तो उनको प्रोटेक्ट करना भी ज़रूरी है। तो ये आपका विद इन टेन किलोमीटर्स होता है। मान लीजिए कि ये नेशनल पार्क है, इसके दस किलोमीटर तक जो है इसको इको सेंसिटिव जोन कह दिया जाता है, ठीक है। इसका मतलब है कि यहाँ पे शॉक एब्जॉर्बर, अगर कोई भी तरीके का यहाँ पे गलत हो रहा है, जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो इसको ये एब्जॉर्ब कर सके, तो इस तरीके का शॉक एब्जॉर्बर यहाँ पे बनाया जा रहा है। Ministry of environment, forest and climate change के द्वारा नोटिफाई किया गया था इस कानून के तहत, जो कि इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन स्ट्रैटेजी है 2002 की। तो इसके तहत इनके द्वारा नोटिफाई किया गया था कि हाँ, ये सारे एरिया जो है आपका इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया होंगे। सेंसिटिव कॉरिडोर, कनेक्टिविटी और इकोलॉजिकली इंपॉर्टेंट पैचेस जो है, ये सब एरिया होते हैं टेन किलोमीटर आपका वाइड देखने को मिलेगा, जिसको यहाँ पे इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन में भी इंक्लूड किया जाएगा। It means कि सेंसिटिव कॉरिडोर ऐसा कॉरिडोर होता है जो कि आप देखो काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, वहाँ पे सिर्फ कुछ, कुछ वो स्पेसिफाइड होता है कि वो कॉरिडोर किस पर्पज़ से यूज़ किया जाएगा, तो उसको भी इसमें इंक्लूड करने की बात की जा रही है। साथ ही यहाँ पे स्पेशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा, वहाँ पे जितने भी बायोडाइवर्सिटी है, वाइल्ड लाइफ है, लैंडस्केप है, हिस्टोरिकल वैल्यू है अगर, और जितनी भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ है उसको टाइम टू टाइम रेगुलेट किया जाएगा और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है वो इस एरिया में इंश्योर किया जाएगा। तो ये इतना काम होता है इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में, तो इसको भी ध्यान रखना है। अब इससे रिलेटेड कुछ यहाँ पे आपका न्यूज़ है तो उसको देख लेते हैं। जोनल मास्टर प्लान कहा जा रहा है, वो भी भागीरथी इको सेंसिटिव जोन, जो कि कहाँ पे आपका उत्तराखंड में, तो इसको अप्रूव कर दिया गया है। भागीरथी अगर इको सेंसिटिव जोन देखें, जो कि उत्तरकाशी से आप गौमुख से देखो तो ये नोटिफाई किया गया था 2012 में भी। उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे मैंडेट किया गया है कि इसको यहाँ पे जोनल मास्टर प्लान बनाया जाएगा, ठीक है। तो जोनल मास्टर प्लान क्या होता है, ये एक्चुअली वाटर शेड अप्रोच के ऊपर बेस्ड होता है, जिसमें कि आप देखो कि जो फॉरेस्ट वाला एरिया है, वाइल्ड लाइफ वाला एरिया है, या फिर वहाँ पे इरिगेशन, एनर्जी, टूरिज्म, इन सारी चीज़ों को बेटर तरीके से जो है मैनेज किया जाएगा। तो उसको क्या बोलते हैं, जोनल मास्टर प्लान, ठीक है। National board for wild life देखें तो इनकी जो नोड है not required for the certain category of project. कुछ ऐसी कैटेगरी ऑफ प्रोजेक्ट है जिसमें कि आप देखो कि national board for wild life की ज़रूरत नहीं है, जैसे रेलवे प्रोजेक्ट हो गया, स्मॉल स्केल डेवलपमेंट वर्क हो गया, जिसमें कि कुछ कंस्ट्रक्शन करना है, और कंस्ट्रक्शन भी कहाँ, तो ट्वेंटी थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर से आप कम में देखो यहाँ कंस्ट्रक्शन करना है, या फिर 25 मेगावाट कैपेसिटी हाइड्रो पावर प्लांट यहाँ पे लगाना है, तो ये ज़रूरी नहीं है ना कि ये सब काम के लिए national board for wild life से यहाँ पे परमिशन लिया जाए। तो this is again very important point कि कहाँ कहाँ से कौन कौन से ऐसा काम है जिसे करने के लिए यहाँ पे इस बोर्ड से परमिशन लेने के लिए ज़रूरत है और कौन सी ऐसी काम है जिसमें कि इस बोर्ड से परमिशन लेने की नहीं ज़रूरत है। तो ये आप समझ गए कि रेलवे प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पे ज़रूरत नहीं है इससे यहाँ पे ओके कहने के लिए। लेकिन हाँ, अगर यही सारा काम अगर इको सेंसिटिव वाले एरिया में हो रहा है, जो कि आपका नेशनल पार्क वाला एरिया है या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के चारों ओर वाला एरिया है, तो फिर इन इस बोर्ड से जो है परमिशन लेने की ज़रूरत होगी। तो ये चीज़ क्लियर रखिए कि national board for wild life जो है ना, वो एक्चुअली यहाँ पे इको सेंसिटिव जोन में अगर कोई भी काम आपको करना है, कोई भी डेवलपमेंट काम चल रहा है या फिर रेलवे प्रोजेक्ट भी वहाँ से कुछ भी काम होगा या फिर किसी भी तरीके का कंस्ट्रक्शन करना है, तो उसमें जो परमिशन लेने की ज़रूरत है तब यहाँ से लिया जाएगा। बाकी और इसके अलावा कहीं और काम करना है तो उसमें परमिशन नहीं लिया जाएगा। एज़ पर द जो प्रोविजन है हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत, तो यहाँ पे देखो कोई भी नॉन फॉरेस्ट्री जो एक्टिविटी अगर यहाँ पे आपका सेंचुरी या नेशनल पार्क के अंदर हो रहा है तो उनको यहाँ पे क्लियरेंस लेने की ज़रूरत है, ठीक है। स्टैंडिंग कमेटी जो कि इस आपका वाइल्ड लाइफ इस national board for wild life का है, तो उसकी स्टैंडिंग कमेटी से यहाँ पे क्लियरेंस लेने की ज़रूरत है। साथ ही ये कैसी कैसा बोर्ड है ये आपसे हमेशा पूछा जाता है, तो ये स्टैट्यूटरी बोर्ड है और कौन से कानून के तहत बनाया गया है, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत। देखिए जितने भी यहाँ पे बोर्ड बनाए गए ना, तो आप एक लिस्ट बना लो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कौन कौन से बोर्ड का गठन किया गया और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कौन कौन से बोर्ड बनाए गए हैं। क्योंकि जब ये आपसे पूछा जाता है ना इस तरीके से, तो आप लोग कन्फ्यूज़ हो जाते होंगे कि हाँ वाइल्ड लाइफ में कौन सी बोर्ड बनाई गई होगी या फिर आपका इन्वायरमेंट से रिलेटेड कौन सी बोर्ड बनाई गई होगी। ओके, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए क्योंकि ये वाइल्ड लाइफ के लिए ही है, तो इसलिए ये कानून जो है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का है। फाइन। और इसको कौन चेयर करते हैं, तो यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्टर जो है वो इसको चेयर करते हैं। तो I hope कि ये भी आर्टिकल आपको समझ में आया होगा। और इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया काफ़ी दिन से इसको कहा जा रहा है, तो देखते हैं कि ये कब बनाया जाता है। अब यहाँ पे छः राज्यों का डिमांड भी है, तो I hope कि इस चीज़ को जल्दी से यहाँ पे कवर अप किया जाएगा। नेक्स्ट आते हैं देहिंग पटकाई के बारे में समझते हैं। आसाम गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया गया है कि यहाँ पे देहिंग पटकाई जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसको नेशनल पार्क में आपका जो है अपग्रेड किया जाएगा। लोकेशन देख सकते हैं, वन सेकेंड, यहाँ पे है आपका देहिंग पटकाई, ये आसाम वाला एरिया है, यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश से ऊपर, ओके, यहाँ पे नागालैंड हो गया, ये मणिपुर हो गया, ये मिजोरम हो गया, ये त्रिपुरा हो गया, तो इस तरीके से ध्यान रखिए। अब देख लेते हैं बेसिक तो इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में समझना, जो भी न्यूज़ में है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उसे एकदम आपको ए टू जेड उसके बारे में सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में देखें तो इसको अमेजॉन ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता है। देहिंग एक रिवर का नाम है जो कि यहाँ पे इस जंगल से फ्लो होते हुए आता है, और पटकाई एक हील है जिसके फुट से ये जो रिवर है वो आपका फ्लो होता है, तो इसलिए हम लोग इसको देहिंग पटकाई कहते हैं। ये सिर्फ ओनली रेन फॉरेस्ट है आसाम में, जो कि आप देखो कि यहाँ पे जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, चार डिस्ट्रिक्ट है आसाम में, वहाँ पे फैला हुआ है और स्टेट ऑफ अरुणाचल प्रदेश तक भी ये फैला हुआ है।
ये जो सेंचुरी है ना, इसमें तीन पार्ट है, एक तो है जयपुर, एक है अपर दिहांग रिवर और एक है दिरोक यहाँ पे रेन फॉरेस्ट। तो तीन इसका यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इसका रीजन है। और ये जो सेंचुरी है ये देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व का पार्ट है, ठीक है। इसके साथ साथ आपका स्टीलवेल रोड भी है और पुरानी रिफाइनरी भी है एशिया का, जो कि दिगबोई आपको देखने को मिलेगा। और ओपन कास्ट कोल माइनिंग भी है जो कि लीडो में है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब ये सारी चीज़ें तो ध्यान रखनी है कि ये देहिंग पटकाई जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसके अगल बगल क्या है, तो एलिफेंट रिजर्व से उसका पार्ट है। यहाँ पे एक रोड है जिसका नाम है स्टील वॉल रोड, ठीक है, रोड का नाम क्या है, स्टील वॉल रोड। और बहुत पुरानी, एशिया की सबसे पुरानी रिफाइनरी है जो कि दिगबोई में है, तो वो भी कहाँ प्रेजेंट है, ये देहिंग पटकाई वाली रीजन में ही आपका प्रेजेंट है। अब कैसे कैसे फौना और फ्लोरा है, तो फौना इसका जो मेन है वो है मलयान सन बियर है। उसके अलावा आप मार्बल्ड कैट देख सकते हो, गोल्डन कैट, फिशिंग कैट। अभी जो हम लोग फिशिंग कैट पढ़ रहे थे, अब इसको इंटरलिंक कीजिए कि फिशिंग कैट हमारे इंडिया में किस सेंचुरी में पाए जाते हैं, तो ये देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहाँ पे आपको फिशिंग कैट देखने को मिलेगा। क्लाउडेड लेपर्ड भी आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। और मोर कॉमनली अगर हम लोग मैमल्स देखें, जैसे कि बार्किंग डियर होते हैं, आसामीज मकाओ होते हैं, कैप्ड लंगूर है, ट्री श्रेयर है, हॉलॉक गिबॉन है, तो ये कुछ ऐसी प्रजाति है जो कि आपको इस जगह पे देखने को मिलेंगे। तो कई बार क्वेश्चन आप देखते हो कि पैसेज के फॉर्म में भी आता है। अगर आप लोग vision ias की टेस्ट सीरीज़ हमारे साथ सॉल्व कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, जिसमें आप इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस देखते हो कि किस तरीके से पूछा जाता है। नहीं अगर आप लोग हमारे साथ सॉल्व कर रहे हो, अभी तक नहीं जुड़े हो, लेकिन अगर जुड़ना चाहते हो, आप लोग भी vision ias की टेस्ट सीरीज़ हमारे साथ सॉल्व करना चाहते हो, तो एक आपको ईमेल आईडी दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाकर आप लोग मेल कीजिए, आपको जो है डिटेल पता चल जाएगा। So this is all about this wildlife sanctuary Dehing Patkai wildlife sanctuary, इसको ध्यान रखना है। अब इसको कन्वर्ट किया जाएगा किसमें, तो नेशनल पार्क में कन्वर्ट करने की बात की जा रही थी। अब देखते हैं, एक और देख लेते हैं, ये है पन्ना टाइगर रिजर्व जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है ये समझिए। पन्ना टाइगर रिजर्व इसको इंक्लूड किया गया था किसमें, world network of biosphere reserve में, जो कि man and biosphere reserve programme के अंदर आता है। सबसे पहले पन्ना टाइगर रिजर्व की बात करते हैं, कहाँ है ये पन्ना टाइगर रिजर्व, तो ये पन्ना टाइगर रिजर्व आपको विंध्यास में देखने को मिलेगा, जो कि डेक्कन पेनिनसुला के कन्फ्लुएंस में है। यहाँ पे अपर गैंगेटिक प्लेन है, सेमी एरिड गुजरात का राजपूताना है, और तीन यहाँ पे बायोजियोग्राफिक रीजन आपको देखने को मिलता है। पन्ना ये आपको जो है मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। पन्ना नेशनल पार्क 1981 में बना था, 2011 में ये बायोस्फीयर रिजर्व डेजिग्नेट किया गया। और पन्ना थर्ड बायोस्फीयर रिजर्व है जहाँ पे आपका ये world network of biosphere reserves include किया गया है मध्य प्रदेश से। इससे पहले कौन-कौन से बायोस्फीयर रिजर्व्स को इंक्लूड किया गया है world network of biosphere reserves में, तो सबसे पहला है पचमढ़ी और दूसरा है अमरकंटक। तो ये तीन हो गया, इसको ध्यान रखिएगा। कौन-कौन से रिवर यहाँ से फ्लो होते हैं, तो केन रिवर है जो कि साउथ टू नॉर्थ यहाँ पे फ्लो होता है, इस तरीके से फ्लो होता है। और इसके अलावा आप देखो तो यहाँ पे टाइगर तो पाए जाते ही है, क्योंकि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा टाइगर पाए जाते हैं, 526 है। सेकंड नंबर पे कौन है ये आपको कमेंट करके बताना है, और टोटल नंबर ऑफ टाइगर कितना है सेकंड नंबर पे। चलिए थर्ड नंबर भी आप लोग बता दीजिए, ठीक है। और हमारा जो टारगेट था कि हम लोग को टाइगर की जो पॉपुलेशन है उसको डबल करना है, तो क्या हमने अचीव कर लिया या फिर कब तक का टारगेट था, ये बताइएगा थोड़ा। यहाँ पे आप देखो दूसरे एनिमल भी रहते हैं, जैसे लेपर्ड है, नीलगाई है और चिंकारा है, स्पॉटेड कैट है, घड़ियाल है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट. तो ये सब यहाँ पे पाए जाते हैं केन रिवर में। अब यहाँ पे एक प्रोग्राम है जिसको हम लोग कहते हैं मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम। तो ये है क्या? एक्चुअली इंटरगवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है जिसका एम है कि एक अच्छा खासा बेसिस प्रोवाइड करना जिसमें कि हम जैसे जो लोग हैं, ह्यूमन बीइंग है और जो एनिमल है, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट ना हो, एक अच्छा खासा रिलेशन हम लोग के बीच में जो है डेवलप हो सके, उसके लिए एक प्रोग्राम लाया गया था। एक्चुअली ये यूनेस्को का इंटरगवर्नमेंटल स्ट्रक्चर है जो कि एक तरीके का मैन एंड एनिमल ये बायोस्फीयर प्रोग्राम ये लेकर आते हैं, जिससे कि नेशनल गवर्नमेंट को काफ़ी हेल्प हो पाता है कि वो अपने यहाँ किस तरीके का प्लानिंग करना चाहते हैं, कैसे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, कुछ रिसर्च करना चाहते हैं, तो वो सारा काम यहाँ से कर पाते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में अगर हम लोग देखें तो बायोस्फीयर रिजर्व्स वो साइट्स होते हैं जो कि कंट्रीज़ के द्वारा इस्टेब्लिश करते हैं, लेकिन यूनेस्को मैप प्रोग्राम के द्वारा इसको रिकॉग्नाइज़ किया जाता है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रमोट किया जाता है लोकल कम्युनिटी एफर्ट्स और साउंड साइंस के बेस्ड पे। तो जितने भी यहाँ पे आप बायोस्फीयर रिजर्व देखते हो तो उसको रिकॉग्नाइज़ कौन करता है, तो यूनेस्को का यहाँ पे मैन एंड एनिमल प्रोग्राम के द्वारा इसको जो है ना रिकॉग्नाइज़ किया जाता है, ठीक है, जिससे कि वो लोकल कम्युनिटीज़ जहाँ के वहाँ पे रहते हैं ना, जैसे कुछ लोग भी रहते हैं उस एरिया में, कुछ जानवर भी रहते हैं, तो उनका एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सके, ऐसा उनका केयर कर सके कि उनके आगे आने वाली प्रजाति जो है वो विलुप्त ना हो जाए, इसलिए wild life sanctuary biosphere reserves बनाया जाता है, ठीक है। वर्ल्ड यहाँ पे नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व देखें तो ये ग्लोबल यूनिक नेटवर्क है बायोस्फीयर रिजर्व्स का, जिसमें कि जितने भी पूरे ऑल ओवर द ग्लोब में जो भी बायोस्फीयर रिजर्व्स है ना उसको लिंक किया जाता है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट किया जाता है और वहाँ पे जिस तरीके की बायोडाइवर्सिटी है उसको कंजर्व करने के लिए काम किया जाता है। आज के डेट में आप देखोगे तो 18 यहाँ पे बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया से, जिसमें कि 12 जो है ना वो रिकॉग्नाइज़ किया गया है ये man and animal biosphere, man and biosphere programme, ठीक है। मैं मैन एंड एनिमल बोल रही हूँ <laughs> मैन एंड यहाँ पे बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंदर टोटल हमारे यहाँ 18 है, जिसमें से 12 को यहाँ पे रखा गया है। बायोस्फीयर रिजर्व्स जो कि थ्री मेन फंक्शन होता है, सबसे पहला क्या होता है इसके अंदर कि जो भी बायोडाइवर्सिटी है उसे कंजर्व करना, फाइन, एक सेकेंड। साथ ही इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना, जिससे कि यहाँ पे सोशियो तरीके से सोशियो कल्चरल डेवलपमेंट हो, इन्वायरमेंटल डेवलपमेंट हो, लॉजिस्टिक सपोर्ट करना, डेवलपमेंट करना कि वहाँ पे अच्छे तरीके से रिसर्च हो पाए, मॉनिटरिंग करे चीज़ों को, एजुकेशन प्रोवाइड करे चीज़ों में आपका जो है ट्रेनिंग प्रोवाइड करे लोगों को। साथ ही थ्री फंक्शंस है जो कि बायोस्फीयर रिजर्व्स के थ्री मेन जोन में आपको देखने को मिलेगा। अब ये चीज़ें आप डायग्राम देखो विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि बायोस्फीयर रिजर्व्स में तीन मेन जोन क्या क्या होते हैं। सबसे पहले ये जो ग्रीन कलर का देखने को मिल रहा है ये हमारा कोर जोन होता है, जहाँ पे आप सिर्फ पेड़ पौधे वगैरह देख रहे हो। उसके अगल बगल आपका बफर जोन होता है, यानी कि यहाँ पे आप लोग घर वगैरह भी देख रहे हो। उसके अगल बगल आपका जो है यहाँ पे ट्रांजिशन जोन है, यानी कि यहाँ पे भी आप घर वगैरह देख रहे हो, कॉमन तरीके से यहाँ पे चल रहा है। अब क्या क्या है यहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट आपको देखने को मिल रहा है buffer zone and transition zone में। रिसर्च आपको देखने को मिल रहा है तीनों में, कोर जोन में, कोर एरिया में, बफर जोन में और ट्रांजिशन एरिया में आपको जो है रिसर्च देखने को मिल रहा है। एडुकेशन कहाँ देखने को मिल रही है, तो एडुकेशन भी बफर जोन में और ट्रांजिशन एरिया में देखने को मिल रहा है। टूरिज्म कहाँ है, तो टूरिज्म हमें बफर जोन में और ट्रांजिशन एरिया में देखने को मिल रहा है। तो ये तीन जोन है जो कि मिलाकर यहाँ पे क्या बनते हैं, तो बायोस्फीयर रिजर्व्स बनते हैं, core area, buffer zone and transition zone. तो कई बार पूछा जाता है कि बफर जोन में क्या क्या होता है, तो डोंट फॉरगेट कि बफर जोन में यहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट होते हैं, रिसर्च होता है, एजुकेशन है और टूरिज्म है, सारी चीज़ें हैं। एंड सेम आपका ट्रांजिशन जोन में भी है, लेकिन कोर एरिया में क्या है कि ग्रीनरी है और साथ ही साथ यहाँ पे रिसर्च होता है। तो कोर एरिया में जो है ह्यूमन सेटलमेंट नहीं होता, वहाँ एडुकेशन नहीं होती है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब हमारे कंट्री में कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स है, चलिए आइए एक बार हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि किस किस एरिया में कौन कौन से हैं। कोल्ड डेजर्ट आपको देखने को मिलेगा हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में अगर हम लोग देखें तो नंदा देवी है। उसके अलावा गुजरात में आप देखो तो ग्रेट रन ऑफ कच्छ है। मध्य प्रदेश में आए तो यहाँ पे पन्ना है और पंचमढ़ी है। साथ ही यहाँ पे छत्तीसगढ़ में आप देखोगे तो अच अचनाकमर और अमरकंटक है। उसके बाद अगर हम लोग नीचे आते हैं नीलगिरी आप देखो तो नीलगिरी आपको पता है कि केरल, तमिलनाडु और ये कर्नाटक वाले तीन रीजन से बना हुआ है। तमिलनाडु में आपका गल्फ ऑफ मन्नार है, केरल में अगस्त मलाई है, शेषलम हिल्स आपका आंध्र प्रदेश में है, उड़ीसा में सिमलीपाल नेशनल पार्क है, ठीक है। उसके बाद सुंदरबन आपका वेस्ट बंगाल में। अब नॉर्थ ईस्ट में अगर हम लोग आ जाए तो नॉर्थ ईस्ट में सबसे पहले अगर हम लोग सिक्किम में देखें तो कंचनजंगा है, आसाम में देखें तो मानस वाइल्ड लाइफ है, और साथ ही साथ यहाँ पे आप आसाम में ही देखो तो डिब्रू सैखोवा है, और उसके बाद मेघालय में देखें तो यहाँ पे आपका जो है नौकरेक है, एंड then यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में देखें तो दिहांग दिबांग है, ठीक है। तो इतने आप देखो कि 18 यहाँ पे हमारा जो है, और यस ग्रेट निकोबार भी है जो कि निकोबार में आपको देखने को मिलेगा। ये सारे साइट्स है जो कि हमारा मैन एंड बायोस्फीयर के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में ये इंक्लूड है यूनेस्को का, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल ट्वेल्व होंगे, one second third four fifth six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, अच्छा टोटल एटीन है। तो टोटल इसके अंदर आपका एटीन आ चुका है। तो I hope कि आप लोग इसको याद रखिएगा, लोकेशन याद रखिएगा, कई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि किसी भी तरीके से क्वेश्चंस आपसे घुमा फिरा के पूछा जा सकता है। ओके, तो गाइस आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। कल से स्टार्ट करेंगे new rules to regulate exotic animal trade की कैसे यहाँ पे एग्जॉटिक एनिमल ट्रेड हो रही है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि नया रूल्स आया है कैसे इस तरीके के एनिमल के साथ व्यापार करना है, तो एनिमल को <laughs> व्यापार करना है तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो आज के लिए इतनी ही रखते हैं। अगर आपको ये लेसन अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, और अगर आप लोग को एक सेकेंड एक सेकेंड ओके हाँ अच्छा देखिए एक कन्फ्यूज़न आपको हो जाएगी। देखिए यहाँ पे जो मैं अभी बताई हूँ कि presently there are 18 notified biosphere reserve है हमारे इंडिया में, जिसमें से 12 को रिकॉग्नाइज़ किया गया है मैन एंड ये हमारा बायोस्फीयर प्रोग्राम है। तो एक चीज़ समझिए कि ये तो टोटल हम लोग 18 देखे कि हमारे यहाँ बायोस्फीयर रिजर्व्स है, लेकिन जो 12 हमारा इंक्लूडेड है इसमें यूनेस्को के प्रोग्राम में, वो कौन-कौन सा है जिसमें कि ये ब्लू कलर का मार्क है। तो देखिए इसमें ब्लू कलर का मार्क है, तो नीचे से ऊपर हम लोग चलते हैं, पहले साउथ की देख लेते हैं कौन-कौन सी है। तो first one is Nilgiri, second है यहाँ पे ग्रेट निकोबार, थर्ड है अगस्त मलाई, फोर्थ है गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। अब उड़ीसा में हमारा जो सिमलीपाल नेशनल पार्क है इसको भी इंक्लूड किया गया है। मध्य प्रदेश का यहाँ पे पंचमढ़ी है, और लेकिन याद रखना ये पन्ना नहीं है, ठीक है, ये देख लिया आप। उसके बाद आते हैं हम लोग यहाँ पे अचनाकमर और अमरकंटक है, नंदा देवी है उत्तराखंड का, और साथ ही नॉर्थ ईस्ट का आप देखोगे तो नौकरेक है और सुंदरबन तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल में हो गया, लेकिन सिर्फ नौकरेक है, ठीक है। तो ये हमारा 12 हो गया जो कि आपको देखने को मिलेगा कि कहाँ इंक्लूडेड है, ये हमारा man and biosphere of UNESCO में इंक्लूड है, ठीक है। I hope कि अब आपको कन्फ्यूजन नहीं हो रहा है। टोटल 18 बायोस्फीयर है जिसमें से 12 ही अभी रिकॉग्नाइज किया गया है। चलिए ठीक है, अब मिलते हैं कल। और हाँ, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब नहीं कर रहे मीन्स आप लोग देखते हो वीडियो डेली बेसिस पे बट लोग सब्सक्राइब नहीं करते, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, इसलिए आपको सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। कई बार वीडियो मैं मॉर्निंग में भी कुछ कुछ शॉर्ट वीडियोस दे-, देखती हूँ तो वो सारे वीडियोस ना मिस हो जाए, और जो, जो भी मंथली मैगजीन की भी वीडियोस आती है तो कुछ भी मिस ना हो, इसके लिए आप लोग को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। तो मिलते हैं कल हम लोग इसी टाइम पे, तब तक के लिए थैंक यू।